उसमें सितंबर 2021 का आर्थिक घटनाक्रम है। देखते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा, वित्त वर्ष 2021 की पहली तिमाही अप्रैल जून, पहली तिमाही कहने का मतलब अप्रैल से जून में स्थिर कीमतों पर भारत की जीडीपी वृद्धि कितनी रही? तो 20.1 परसेंट रही है। कितना प्रतिशत रहा है जीडीपी भारत का अप्रैल से जून, यानी कि पहली तिमाही में? तो रहा है 20.1 प्रतिशत। भारत सरकार ने झारखंड में जल आपूर्ति में सुधार के लिए एशियाई विकास बैंक, एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ 112 मिलियन डॉलर का ऋण समझौता किया है। किसके साथ? झारखंड के साथ, भारत सरकार ने। उसके बाद है, महाराष्ट्र में ग्रामीण कनेक्टिविटी में सुधार के लिए भारत सरकार ने एडीबी के साथ, यही एडीबी जो एशियन डेवलपमेंट बैंक है, उसके साथ 300 मिलियन डॉलर का समझौता किया है। कौन? महाराष्ट्र में ग्रामीण कनेक्टिविटी में सुधार के लिए भारत सरकार ने किया है। अगला है, एशिया मानी 2021 पोल में एचडीएफसी बैंक को भारत में समग्र रूप से सबसे उत्कृष्ट कंपनी के रूप में सम्मानित किया गया है। किसे? एचडीएफसी बैंक को। आगे है, भारत का पहला यूरो, भारत का पहला यूरो ग्रीन बॉन्ड किसने लॉन्च किया है? तो पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन ने भारत का पहला यूरो ग्रीन बॉन्ड लॉन्च किया है। किसने? भारत ने। अब है अगस्त 2021 का। इसमें है एचडीएफसी बैंक ने जलवायु परिवर्तन से निपटारे के लिए हरित और सतत जमा की शुरुआत की है। एचडीएफसी बैंक ने क्या किया है कि जलवायु परिवर्तन से निपटारा के लिए ग्रीन एंड सस्टेनेबल डिपॉजिट की शुरुआत की है। इसके तहत जमा धन का उपयोग हरित एवं सतत आवास ऋण समाधान एवं सेवाओं के वित्त पोषण के लिए किया जाएगा। किसने किया है? एचडीएफसी बैंक ने। उसके बाद है कोटक महिंद्रा बैंक ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित नियो प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। कोटक महिंद्रा बैंक ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस नियो प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया है। कौन? कोटक महिंद्रा बैंक। और इसका उद्देश्य क्या है कि ग्राहकों के लिए बकाये ऋण के पुनर्भुगतान को सुविधाजनक बनाना। इसे लॉन्च किया है कोटक महिंद्रा बैंक। उसके बाद है केंद्रीय वित्त मंत्री जो निर्मला सीतारमन है, इन्होंने भारत में, इन्होंने निर्यात को बढ़ावा देने के लिए लखनऊ में उभरते सितारे फंड, उभरते सितारे फंड जिसका शॉर्ट फॉर्म यूएसएफ है, का शुभारंभ किया है। किसने? निर्मला सीतारमन हमारी वित्त मंत्री जो हैं उन्होंने। और फंड की स्थापना एग्जिम बैंक तथा सिडबी ने की है। इसके जरिए सूक्ष्म लघु एवं मध्यम कंपनी के लिए धन की व्यवस्था की जाएगी। ठीक है, आगे देखते हैं।
भारत में लघु व्यवसाय ऋण पहल को किसने शुरू किया है? तो फेसबुक ने क्या किया है कि भारत में लघु व्यवसाय ऋण पहल को शुरू किया है। जब आप फेसबुक खोलते होंगे तो देखते होंगे कि कभी कभी किसी चीज़ का सामने में आपको मिल जाता होगा, कपड़ा का, इलेक्ट्रॉनिक का, ज्वेलरी का, तो वो क्या किया है, ये फेसबुक ने लॉन्च किया है। छोटे छोटे व्यवसाय जो करते हैं जिनका मार्केट में नहीं पहुंच पाता है तो उनके लिए कि आप घर बैठे शॉपिंग कर सकते हैं। उसके बाद है हंड्रेड अरब डॉलर पार करने वाली चौथी भारतीय फर्म इंफोसिस है। हंड्रेड अरब डॉलर पार करने वाली चौथी भारतीय कंपनी कौन है? इंफोसिस है। अब है जुलाई 2021 से संबंधित। एशिया विकास बैंक यानी कि एडीबी ने वित्त वर्ष 2022 के लिए भारत का आर्थिक विकास दर 10 प्रतिशत रखने का अनुमान लगाया है। कौन? एशियाई बैंक। उसके बाद है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, जिसका शॉर्ट फॉर्म है आईएमएफ, ने वित्त वर्ष 2021 से 22 के लिए भारत का आर्थिक विकास दर 9.5 प्रतिशत रखने का अनुमान रखा है। आईएमएफ कितना रखा है दर, आर्थिक विकास दर 9.5 और एडीबी रखा है 10 प्रतिशत का। जुलाई 2021 में लेखा नियंत्रक महानियंत्रक द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार जून 2021 के अंत तक सरकार का कितना राजकोषीय घाटा हुआ? तो 2000 जून 2021 के अंत तक सरकार का जो राजकोषीय घाटा रहा है वो रहा है 2.74 लाख करोड़ और बजट का अनुमान था 18.2 प्रतिशत। उसके बाद है विभिन्न एजेंसी और भारत की जीडीपी विकास दर वित्त वर्ष 2021 से 22 में अनुमान। तो फिज रेटिंग्स है 10 प्रतिशत, आईएमएफ का अभी बताए हैं कि 9.5 प्रतिशत है, केयर रेटिंग एजेंसी का 8.8 से लेके 9 परसेंट तक है और एडीबी का है 10 प्रतिशत। इसमें आईएमएफ का और एशियाई विकास बैंक का ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस दोनों को आप लोग याद रखेंगे। उसके बाद है M S M E M S M E को ई कॉमर्स के लाभों के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए अमेजॉन ने भारत में अपना पहला डिजिटल केंद्र कहाँ लॉन्च किया है? तो अमेजॉन ने पहला डिजिटल केंद्र अपना स्थापित किया है गुजरात में। उसके बाद है अंतर्राष्ट्रीय मुंबई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा का अधिग्रहण किस कंपनी ने किया है? तो अदानी समूह ने अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा का अधिग्रहण किया है। आगे देखते हैं। अब है जून 2021 का। कोटक महिंद्रा बैंक ने अपने ग्राहकों के लिए pay your connect contact pay your contact नामक मोबाइल ऐप जारी किया है। यह ग्राहक को मोबाइल से किसी भी भुगतान ऐप को में अपने किसी भी संपर्क को पैसे भेजने या भुगतान करने में सक्षम बनाता है। तो पे योर कॉन्टैक्ट किसने किया है? कोटक महिंद्रा बैंक ने। उसके बाद है भारत सरकार ने मिजोरम में स्वास्थ्य परियोजनाओं के विकास के लिए विश्व बैंक के साथ 32 मिलियन डॉलर का ऋण समझौता किया है। किसके साथ? भारत सरकार ने मिजोरम के साथ।
बत्तीस मिलियन डॉलर का ऋण समझौता किया है। अब है एसबीआई बैंक ने स्वास्थ्य सेवा क्षेत्र के लिए Arogya health care business loan launch किया है। Arogya health care business loan launch किया है कौन? एसबीआई ने। और इसके तहत स्वास्थ्य सेवा से संबंधित बिजनेसमैन को 100 करोड़ तक ऋण दिया जाएगा, जिसे चुकाने के लिए 10 साल समय मिलेगा। अब है राष्ट्रीय राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय एनएसओ द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार वित्त वर्ष 2020 से 21 में भारतीय अर्थव्यवस्था में 7.3 प्रतिशत की गिरावट दर्ज की गई है। एनएसओ के द्वारा जो आंकड़ा जारी किया गया है उसके तहत। अब है विश्व बैंक के अनुसार भारतीय अर्थव्यवस्था 2021 में 8.3 प्रतिशत से तथा 2022 में 7.5 प्रतिशत दर की वृद्धि दर्ज कर सकती है। कवच व्यक्तिगत ऋण योजना, कवच व्यक्तिगत ऋण योजना या जो है एसबीआई ने ग्राहकों को कोविड 19 उपचार के लिए चिकित्सीय खर्च को पूरा करने हेतु इस योजना की शुरुआत की है। किसने? एसबीआई ने। इसके तहत ग्राहकों को 60 महीने के लिए 8.5 प्रतिशत वार्षिक ब्याज दर पर 5 लाख तक ऋण दिया जाएगा। अब है मई 2021, इसमें वैश्विक स्तर पर सतत वैश्विक स्तर पर भारतीय जीवन बीमा, जिसको एलआईसी कहते हैं, तीसरी सबसे मजबूत और दसवीं सबसे बड़ी मूल्यवान ब्रांड बन गई है। कौन? एलआईसी। उसके बाद है हाल ही में जारी आंकड़े के अनुसार 2020-21 में भारत के प्रत्यक्ष विदेशी निवेश एफडीआई जिसको बोलते हैं के मामले में सिंगापुर 29 प्रतिशत के साथ शीर्ष स्थान पर है। कौन? सिंगापुर। और दूसरे स्थान पर 23 प्रतिशत के साथ अमेरिका है और राज्यों में गुजरात एफडीआई का शीर्ष प्राप्त करता रहा है। कौन है? गुजरात। अपने राज्य में, भारत के राज्य में अगर पूछा जाए तो कौन है? गुजरात है। भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक, इसका शॉर्ट फॉर्म सिडबी है, ने एमएसएमई के लिए दो ऋण योजनाएँ लॉन्च की है। एक एक तो किया है शवास स्वास्थ्य के लिए और एक किया है आरोग्य ऑर्गेनिक विकास एवं पुनर्प्राप्ति के लिए। दोनों जो है किसने लॉन्च किया है? सिडबी ने एमएसई के लिए दो ऋण योजनाओं को लॉन्च किया है। आरबीआई ने प्रतिभूतियों को एक ऋण से दूसरी ऋण में स्थानांतरित करने के मामले में निर्देशों का पालन न करने के लिए आईसीआईसी पर तीन करोड़ का जुर्माना लगाया है। कौन? आरबीआई ने। भारत यूके द्विपक्षीय व्यापारिक संबंधों को मजबूती देने के लिए दोनों देशों ने 10 वर्षीय रोड मैप को अनावरण किया है। भारत और यूके द्विपक्षीय व्यापारिक संबंधों को मजबूती प्रदान करने के लिए 10 वर्षीय रोड मैप का अनावरण किया है। अब है संयुक्त राष्ट्र ने कैलेंडर वर्ष 2022 में भारतीय अर्थव्यवस्था में 10.1 प्रतिशत वृद्धि का अनुमान लगाया है कैलेंडर वर्ष में 2022 के लिए। विश्व विश्व बैंक द्वारा जारी माइग्रेशन और डेवलपमेंट ब्रिक रिपोर्ट के अनुसार 2020 में भारत सबसे बड़ा प्रेषण प्राप्त करता रहा है। भारत 2008 से ही सबसे बड़ा प्रेषण प्राप्त करता रहा है। ठीक है, आगे देखते हैं। अब है अप्रैल अप्रैल 2021 का एसबीआई म्यूचुअल फंड प्रबंधन के तहत औसत संपत्ति पाँच लाख करोड़ रुपए पार करने वाला भारत का पहला म्यूचुअल फंड बन गया है। कौन? एसबीआई म्यूचुअल फंड जो है वो प्रबंधन के तहत औसत संपत्ति पाँच लाख करोड़ रुपए पार करने वाला भारत का पहला म्यूचुअल फंड बन गया है। एडीबी ने भारत की अर्थव्यवस्था के लिए वित्त वर्ष 2020 से 21 में 11 प्रतिशत वृद्धि दर का अनुमान लगाया है। आईसीआईसीआई बैंक ने दुकानदारों के लिए डिजिटल और संपर्क रहित बैंकिंग मंच मर्चेंट स्टॉक लॉन्च किया है। किसने? आईसीआईसीआई बैंक ने दुकानदारों के लिए। इसके तहत दुकानदार बिना किसी पेपर वर्क के 25 लाख तक का ओवरड्राफ्ट कर सकते हैं। उसके बाद है वित्त वर्ष 2020 से 21 के दौरान भारत में कृषि निर्यात में 2019-20 की तुलना में 30 प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है। हाल ही में आरबीआई ने सरकारी प्रतिभूतियों की खरीद हेतु नई प्रतिभूति अधिग्रहण योजना सी सैप की जी सैप जी सैप की शुरुआत की है। इसका उद्देश्य बाजार और बाजार सहभागियों का भागीदारी बढ़ाना है। ठीक है, तो जी सैप किसने शुरू किया है? आरबीआई ने। अब है मार्च 2021 से संबंधित। तो ये भारत में सोलर रूफटॉप कार्यक्रम के लिए विश्व बैंक ने 100 मिलियन डॉलर की क्रेडिट गारंटी योजना बनाई है। कौन? भारत में विश्व बैंक ने बनाया है। और यह जो योजना है एमएसएमई और सौर इकाई स्थापित करने के लिए रियायती ऋण उपलब्ध कराएगी। विदेशी मुद्रा भंडार के मामले में भारत विश्व का चौथा देश बन गया है विदेशी मुद्रा भंडार में। और प्रथम स्थान पे कौन है? तो चीन है। भारतीय रिजर्व बैंक ने भारतीय स्टेट बैंक पर दो करोड़ रुपया का मौद्रिक जुर्माना लगाया है और आईसीआईसी पे भी लगाया है जुर्माना। उसके बाद है यह जुर्माना नियमों के उल्लंघन तथा कमीशन के रूप में कर्मचारियों के पारितोषिक को लेकर लगाया गया है। किस पर? एसबीआई पर। अब है फरवरी 2021 का। तो 2 फरवरी को पंद्रहवें वित्त आयोग ने वित्त वर्ष 2021 से 22 से वित्तीय वर्ष 2025 से 26 के लिए अंतरिम रिपोर्ट पेश की है। रिपोर्ट में स्थानीय निकायों की कुल अनुदान और नगर पालिकाओं की हिस्सेदारी 30 प्रतिशत से बढ़ाकर 40 प्रतिशत करने की सिफारिश की। पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो एन के सिंह। आरबीआई द्वारा 8 फरवरी से 12 फरवरी के बीच वित्त साक्षरता सप्ताह 2021 मनाया गया, जिससे बैंकिंग सुविधाओं के विषय में जागरूकता फैलाई गई है। उसके बाद है मालदीव में चल रहे परियोजनाओं को लेकर एग्जिम बैंक 400 मिलियन डॉलर प्रदान किया है। एग्जिम बैंक।
उसके बाद है 2020 में चीन और भारत के बीच कुल व्यापार 77.7 बिलियन डॉलर का रहा तथा चीन भारत का 2020 में शीर्ष व्यापारिक भागीदारी देश रहा है। कौन? चीन। आगे देखते हैं। पर्याप्त पूंजी न होने के कारण आरबीआई ने महाराष्ट्र के शिवाजी राव भोसले सहकारी बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया है। कौन? आरबीआई ने महाराष्ट्र के जो शिवाजी राव भोसले सहकारी बैंक है उसका लाइसेंस को रद्द कर दिया। अब है जनवरी 2021 का। इसमें संयुक्त राष्ट्र ने 2021 में भारत की आर्थिक वृद्धि 7.3 प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया और एक्सिस बैंक ने ग्राहकों को उचित मूल्य पर स्वास्थ्य बीमा सुविधा से लैस और क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है। कौन? एक्सिस बैंक ने। और कार्ड धारकों को स्वास्थ्य संबंधित वार्षिक जांच कराने की छूट प्रदान की जाएगी। आईसीआईसीआई बैंक ने ग्राहकों को फॉरेक्स प्रीपेड कार्ड तेजी से प्राप्त करने हेतु मनी चेंजर के लिए mobile application Insta FX launch किया है। कौन? आईसीआईसीआई बैंक ने। फॉरेक्स प्रीपेड कार्ड के जरिए विदेशों की यात्रा करने वाले यात्रियों को विदेशी एटीएम से पैसे निकालने पर न्यूनतम शुल्क चार्ज करता है। अब है दिसंबर 2020 का। तो इसमें एडीबी ने सदस्य देशों के लिए एशियाई पैसिफिक वैक्सीन एक्सप्रेस फैसिलिटी, इसका फुल फॉर्म है, पहल की शुरुआत की है। इसके जरिए विकासशील सदस्य देशों को चुनौतियों से निपटने के लिए 9 बिलियन डॉलर की सहायता राशि आवंटित की गई है। अगला है India post payment bank IPPB ने भारत में डिजिटल सेवा प्रदान करने हेतु डाक विभाग के सहयोग से डाक पे नामक डिजिटल पेमेंट एप्लीकेशन को लॉन्च किया है। कौन? Indian payment post payment bank ने। आईसीआईसीआई बैंक ने इन्फिनाइट इंडिया नामक इन्फिनाइट इंडिया नामक एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया है। इस प्लेटफॉर्म के जरिए विदेशी कंपनियों को भारत में व्यापार का विस्तार करने में मदद मिलेगी। इसके बाद है मेघालय में बिजली वितरण व्यवस्था को मजबूत बनाने के लिए भारत सरकार ने एडीबी के साथ 13.28 करोड़ डॉलर की ऋण पर हस्ताक्षर किया है मेघालय ने। अगला है नवंबर 2020 से संबंधित। तो हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार चीन चालू वित्त वर्ष में भारतीय इस्पात का सबसे बड़ा खरीदार देश बना है। कौन? चीन बना है। एसबीआई बैंक ने संपर्क रहित क्रेडिट कार्ड लॉन्च करने के लिए पेटीएम के साथ साझेदारी की है। कौन? एसबीआई ने। भारत ने कोविड 19 आसियान प्रति प्रतिक्रिया कोष में एक मिलियन अमेरिकी डॉलर का योगदान की देने की घोषणा की है। कौन? आसियान प्रतिक्रिया कोष में भारत ने। उसके बाद है हाल ही में आईसीआईसीआई बैंक ने कार्डलेस ईएमआई सुविधा करने की घोषणा की है। कौन? आईसीआईसीआई बैंक ने। एलआईसी ने अपना पहला डिजिटल ऐप आनंद को लॉन्च किया है। भारत में 100 प्रतिशत इनकम टैक्स छूट पाने वाली पहली कंपनी एमआईसी रेडवुड बन गई है।
आगे देखते हैं, अमेजन इंडिया ने बेंगलोर में अपना पहला all women virtual customer service खोलने की घोषणा की है। कौन? अमेजन इंडिया ने बेंगलोर में। अगला है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने लक्ष्मी विलास बैंक के डीबीएस बैंक इंडिया लिमिटेड में विलय करने की मंजूरी दी है। और बैंक का जो विलय हुआ है उससे एक क्वेश्चन आएगा ही, तो ये भी भी क्वेश्चन है, इसे आप लोग बिल्कुल नहीं भूलेंगे। नवंबर 2020 में भारतीय reserve bank Mamta urban cooperative bank पर छः माह के लिए प्रतिबंध लगा दिया गया है। कब? नवंबर 2020 में आरबीआई के द्वारा। अब लास्ट है अक्टूबर 2020 का। तो भारत ने कोविड 19 महामारी की अर्थव्यवस्था पर पड़े प्रभाव से निपटने के लिए मालदीव को 25 करोड़ डॉलर की वित्तीय सहायता किया है। कौन? भारत ने। किसे? मालदीव को। अब है फिनो पेमेंट बैंक द्वारा मानव एटीएम शुरू किया गया है। किसके द्वारा मानव एटीएम शुरू किया गया है? तो फिनो पेमेंट बैंक के द्वारा मानव एटीएम की शुरुआत की गई है। Central bank of the year award 2020 bank of Ghana ने जीता है। Central of bank of the year award 2020 bank of Ghana ने जीता है। खाद्य और कृषि संगठन के स्थापना दिवस पर प्रधानमंत्री ने पचहत्तर रुपये का स्मारक सिक्का जारी किया है। ये भी वीवीआई क्वेश्चन है। उसके बाद है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ में शामिल होने वाला एक सौ नब्बेवां देश कौन बन गया है? अंडोरा बन गया है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो अंडोरा जो है आईएमएफ में शामिल होने वाला एक सौ नब्बा नब्बेवां देश बन गया है। उसके बाद है कर्नाटक राज्य सरकार ने नई औद्योगिक नीति 2020 से 25 की घोषणा की है। कौन? कर्नाटक राज्य सरकार ने। सब्जियों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य तय करने वाला भारत का पहला राज्य केरल बन गया है। लास्ट है औद्योगिक श्रमिकों के लिए उपभोक्ता मूल्य सूचकांक का आधार वर्ष परिवर्तन कर अब 2016 कर दिया गया है, जो पहले 2001 था। ठीक है, तो ये था हमारा आर्थिक घटनाक्रम से संबंधित जो यहाँ पे समाप्त होता है। तो आप लोगों को अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल का सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और इसके बाद हमारा एक और आएगा जो हो जाएगा, इसी का एक टॉपिक है, उसे हम कल इसमें कंप्लीट कर देंगे। जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा रक्षा विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी घटनाक्रम से संबंधित। उसके बाद जो भी होगा प्रैक्टिस सेट जितना दिया हुआ है उसे हम दो दो प्रैक्टिस सेट करके कवर करेंगे, क्योंकि एक प्रैक्टिस सेट में फिफ्टी क्वेश्चंस हैं और एग्ज़ाम में अभी टाइम, एग्ज़ाम का टाइम भी नहीं बचा है, तो इसे कोशिश करेंगे कि दो प्रैक्टिस सेट को एक वीडियो में कवर करें और आप लोग भी हमें सपोर्ट करें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।